अरे दोस्तों, कैसे हैं? आशा करती हूँ कि स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल पे। तो मैं लेके आई मज़ेदार से kichen tips जो आपको बहुत आएंगे और आपका काम आधा कर देंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मज़ेदार से टिप्स शुरू करते हैं। हेलो बोल दो, हेलो बोलो पीयू।
तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने यहाँ पे बेडशीट लिया है और ये देखिए बेड पे इसे लगाना बहुत ही दिक्कत का काम होता है, मतलब बार बार ये बिगड़ते रहती है, बार बार हम बनाते रहते हैं। तो चलिए मैं इसका आसान कर देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कंघी ली है और इससे इसके तरह नीचे जो इसके साइड वाला है हिस्सा उसमें इसे ढकेलते जाना, आसानी से लग जाएगा। और ये बहुत आसानी से लगता है। इस काम को ना बच्चे भी बहुत मन से करेंगे, एक बार उन्हें बता दिया जाएगा ना तो बार बार बच्चे ही आपके बेडशीट सही से करेंगे, मतलब सही से बिछा देंगे, उन्हें बहुत पसंद आएगा। तो ट्रिक अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा। और यहाँ पे मेरी दूसरी है ट्रिक। तो सर्दियाँ चली गई हैं लेकिन थोड़ी मोड़ी हमें सर्दी लगते रहती है, तो पतली वाली जो कंबल है तो हम रात में ओढ़ते ही हैं। तो क्या करना है ना, फिर ये दिन में फोल्ड करके रखना पड़ता है। तो इसके लिए आसान सा टिप क्या है ना, पहले इसे चारों तरफ से एकदम हम फोल्ड कर लेंगे जैसे रखा जाता है। तो इसे क्या करना है, अच्छे से फोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैंने तकिया लिया है। तो वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगी, फटाफट इस तकिए में हम भर देंगे। इससे क्या होगा ना, तो तकिया में अच्छे से ये फिट हो जाएगा, तो हमारा जगह भी बहुत कम लेगा और ये बेड भी नहीं बिगड़ेगा। और फटाफट हम इसके अंदर डाल देंगे as a pillow, as a हम इसका बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब रात में ठंड भी लगेगी तो हम ओढ़ सकते हैं, क्योंकि थोड़ी मोड़ी अभी ठंड लगी रही है, पूरी तरह से गई नहीं है। तो ये हमारा दोनों काम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इसके अंदर फिट हो गया है। तो थोड़ा मोड़ा हम इसे झटक मटक के अच्छे से हमने देखिए इसे तकिया तैयार कर लिया। बहुत ही कम जगह में ये अच्छे से फिट हो गया, ना ही बिगड़ने का डर है ना कुछ डर है। हम इसके ऊपर बच्चे खेले कूदे कुछ भी करे, बहुत ही मस्त यहाँ पे तकिया तैयार हो गई है। थोड़ा सा बेलन से रोल कर दिया, देखिए कितना मस्त लग रहा है ना। तो है ना आसान से। और देखिए कितना मस्त लग रहा है, मतलब ये बिगड़ेगा भी नहीं और किसी को पता भी नहीं चलेगा, हम किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसमें कंबल भर के रखा है। तो है ना मज़ेदार। और तीसरी ट्रिक ये है कि हमने यहाँ पे हार्पिक लिया है और मशीन यहाँ में इसमें हम डाल रहे हैं। और ये देखिए बहुत ही स्मूथली हमारी मशीन अब काम करने लगेगी। तो ये गंदगी बहुत हो गई थी क्योंकि डिलीवरी के बाद से मैंने मशीन का इस्तेमाल नहीं किया था। तो सभी के घर में रहती है मशीन, तो कभी हम बीमार पड़ जाते हैं या किसी कारणवश ना हम मशीन पे ध्यान नहीं दे पाते तो बहुत गंदगी जम जाती है। जैसा कि मेरे साथ ऐसे हुआ था। तो मैं डिलीवरी के बाद और फिर प्रेगनेंसी में मैंने मशीन का इस्तेमाल नहीं किया था, जिसके ऊपर बहुत ही गंद हो गई थी। स्टोर रूम में पड़ी पड़ी बहुत ही इस पर कालिख जम गई है। तो मैं हार्पिक लगा के इसे ब्रश से रगड़ते जा रही हूँ। आप देखेंगे कुछ ही देर में अच्छे से ये साफ़ हो जाएगा, बहुत ही ईजिली साफ़ होएगा। तो ये ब्रश की जो हम ब्रश करते हैं उसी ब्रश का इस्तेमाल करके अच्छे से इसे रगड़ते जाएंगे ना, बहुत ही फटाफट ये साफ़ होगा। और इसे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ना तो और अच्छे से ये फूल जाएगा, इसकी सारी मैल ना फूल जाएगी और बहुत ही ईजिली साफ़ होएगा। तो ये ब्रश के बाद ब्रश लेना है, अच्छे से इसे रगड़ देना, एकदम चमचमा जाएगा हमारा मशीन, इसका सभी प्लाई भी बहुत चमकने लगेगी। आप देखना, बहुत आपको ये ट्रिक पसंद आएगी। और इसे मैंने थोड़े से गीले कपड़े से रगड़ दिया, आप देखेंगे कि मशीन हमारी यहाँ पे चकाचक हो गई है, बहुत ही चमकीली हो गई है। और ये देखिए साइड से भी हम अच्छे से इसमें गीले कपड़े से पोंछ देंगे ना, बहुत ही अच्छी हो जाएगी। तो तेल वगैरह हम डालते हैं जब भी ना, तो इसे क्या करना रहता है, हमें धूप में इसे दिखा देना रहता है कि मतलब जब भी हम इसमें तेल डालते हैं ना तो जब तेल पिघल के अच्छे से चारों तरफ फैल जाना चाहिए, इसलिए हमें इसे धूप में रखना चाहिए। और यहाँ पे लीजिए हमारी मशीन एकदम चकाचक हो गई है, थोड़े से ही मिनटों में एकदम चकाचक हो गई। तो इससे काम हमारा बहुत ही आसान हो गया। तो वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक करिएगा और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें ताकि सभी लोग इस ट्रिक का फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, रखें अपना ध्यान। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए। तो ऐसी ऐसी रेसिपी और ट्रिक के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपना ध्यान रखें। Bye, thank you for watching.